Lok Sabha chunav 2024 के दूसरे चरण के मतदान 26 तारीख को होंगे। Rajasthan की 13 लोकसभा की सीटों पर 26 तारीख को मतदान होगा और हम पहुंचे हैं Rajasthan की न्यायिक राजधानी जोधपुर में अधिवक्ता वर्ग के बीच में और इनसे जानेंगे कि इस बार इनके चुनाव में क्या मुद्दे रहने वाले हैं। सर नमस्कार। सर क्या नाम है आपका?
मोहन जाखड़।
सर क्या मुद्दे रहेंगे इस बार के लोकसभा चुनाव में आप?
अधिवक्ता वेलफेयर और अधिवक्ता कल्याण कोष के लिए अधिवक्ता प्रोटेक्शन एक्ट लंबे समय से विचाराधीन है। राज्य सरकार ने तत्कालीन अशोक जी ने पास कर रखा है, सीएम साहब ने, और राज्यपाल गवर्नर महोदय ने राष्ट्रपति के कंसेंट के लिए भेज दिया है। पिछले एक साल से लंबित है। केंद्र की भाजपा सरकार अभी तक अधिवक्ताओं के वेलफेयर के लिए अधिवक्ता प्रोटेक्शन एक्ट पारित नहीं कर रही है, जिसको लेकर अधिवक्ताओं में भारी रोष है। आशा करते हैं कि जल्दी अतिशीघ्र चुनाव के बाद केंद्र सरकार इस पर अधिवक्ताओं के हितों पर ध्यान देगी।
जी बिल्कुल, अधिवक्ता के हितों की बात करेंगे। सर क्या नाम है आपका?
मेरा राजेंद्र चौधरी।
सर किन मुद्दों के साथ में इस बार जो है वो वोट डालेगा अधिवक्ता वर्ग, क्या बड़े मुद्दे रहने वाले हैं?
एडवोकेट के लिए शायद ही कोई मुद्दा होता है चुनाव में, क्योंकि एडवोकेट किसी पे आश्रित नहीं है। बट एक मुद्दा है, वो है एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट, और कोई मुद्दा नहीं।
जी अधिवक्ता एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट, मतलब कुछ महिलाएं भी है हमारे साथ, महिला अधिवक्ता। मैम क्या नाम है आपका?
श्वेता अग्रवाल।
मैम इस बार क्या मुद्दे रहने वाले हैं आपके?
सर हमें तो न्याय क्षेत्र में यही है कि हमारा प्रोटेक्शन एक्ट जो है, जो हमारे न्याय जो हमें मिलता है उससे रक्षा सुरक्षा हम क्लाइंट के लिए काम करते हैं और हम अपने जान जोखिम में लेके उनके न्याय के लिए हमेशा भागते रहते हैं, पर हमारे लिए कुछ भी नहीं है सुविधाएं, हमारे प्रोटेक्शन का कुछ भी नहीं है। एक प्रोटेक्शन एक्ट जो हमें मतलब हमने सीएम साहब से संशोधित करवाया है और सर ने पेश किया है, लेकिन उस पर भी हमें अभी तक कुछ मिला नहीं है। केंद्र सरकार से कोई अभी तक राहत नहीं आई है। और न्याय के क्षेत्र में कभी भी ऐसा कुछ हमें अलग से मतलब वकीलों के लिए कुछ हितार्थ के लिए कुछ भी नहीं रखा गया है। जैसे उनके लाइफ के लिए जैसे हर सर्विस में पेंशन है, उनके लिए इंक्रीमेंट कहीं कुछ भी व्यवस्था है। हमारे लिए तो खुद का है कि खुद न्याय के लिए हम खुद जैसे क्लाइंट है, केस है, उसके ऊपर ही निर्भर होते हैं। हमारे आश्रित जो हमारे परिवार होते हैं, अगर हमारी कल को डेथ हो जाती है या हमारा कुछ भी हो जाता है तो हमारे लिए कुछ भी नहीं है। हमारे सरकार से यही कि हमारे वकीलों के लिए भी, हितार्थ के लिए भी कुछ सोचा जाए और प्रोटेक्शन एक्ट जो हमारा लंबित चल रहा है उसके लिए जारी किया जाए।
बिल्कुल, क्या कहना चाहेंगे आप?
वीनस पार्टी एडवोकेट। मैं भी इनसी बात से सहमत हूँ कि वकीलों के लिए जो प्रोटेक्शन एक्ट है वो लागू किया जाए जल्द से जल्द, और ये वकीलों के लिए कोई भी सुरक्षा का कोई भी वो नहीं है। और पहली बात तो यह है कि हम लोगों का कोई पेंशन है क्या कुछ भी है, कुछ भी लागू नहीं किया जाता है। हम लोग तो खुद केस लड़ते हैं और अपना जीवन का वो होता है। हम लोगों के लिए तो कोई भी नहीं है कि जैसे लोगों के सर्विस करते हैं तो उनके लिए पेंशन है, उनके रिटायर्ड हो गए तो ये है वो है, हम लोगों के लिए तो कोई भी कुछ भी नहीं है।
जी, तो अधिवक्ता वर्ग के पेंशन के लिए राज्य सरकार का मुद्दा है या केंद्र का है?
ये तो राज्य सरकार का मुद्दा है।
लागू होना चाहिए दोनों का ही। जब ये तो राज्य और केंद्र दोनों में ही होगा तभी तो होगा ना।
जी जी सर, क्या मुद्दे रहेंगे आपके?
मुद्दा ऐसा है कि हम लोग पब्लिक की सेवा के लिए हैं, we are professional. जैसे डॉक्टर लोग होते हैं सेवार्थ भारत, तो हम भी एडवोकेट हैं, सेवार्थ भारत है। पब्लिक की सुविधा के लिए है, उनको सुस्ता सस्ता सुलभ न्याय मिल सके, उनकी व्यवस्था होनी चाहिए। हाई कोर्ट यहाँ से काफ़ी दूरी पे है। हम ये चाहते हैं कि अगर राजस्थान उच्च न्यायालय का एक ही परिसर हो जिसमें बाहर से आने वाले प्रत्येक व्यक्ति को एक ही जगह सब सुविधाएं उपलब्ध हो, तो हम स्टेट गवर्नमेंट से एज वेल सेंट्रल गवर्नमेंट से यही निवेदन करेंगे कि पब्लिक को सस्ता न्याय मिले और एक ही जगह पे मिले। ये हमारा मेन मुद्दा है। हम
ये तो राजस्थान हाईकोर्ट भी जोधपुर में है और जो निचली अदालतें हैं वो भी जोधपुर में, इसमें दूरी का क्या, ये क्या मुद्दा रहा?
दूरी का ऐसा है कि जो अभी राजस्थान उच्च न्यायालय है जहाँ झालामंड में, ये मात्र जो पुराना हाईकोर्ट हेरिटेज बिल्डिंग है, यहाँ से 15 किलोमीटर दूरी पे है। 15 किलोमीटर दूरी पे पब्लिक के आने जाने के लिए बहुत परेशानी होती है, वकीलों के लिए भी होती है। वकील लोग कई बार जाते हैं, मुकदमे का नंबर निकल जाता है, पहुँच नहीं पाते, डिस्टेंस होने के कारण। वरना यहाँ एक जगह सुविधा थी तो पब्लिक को आराम से लिटिगेशन पहुँच जाते थे, व्यवस्था थी। यहाँ पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सेंट्रल के जैसे बस स्टैंड है, सब्जी मंडी है, मार्केट है, वो वहाँ नहीं है। तो हमारा यही निवेदन है sir state government and central government से कि जो भी है सुविधा एक छत के नीचे प्रोवाइड हो ताकि पब्लिक को सुविधा मिल सके।
बिल्कुल, जो उच्च न्यायालय हैं और निचली अदालतें हैं, इनके बीच की दूरी और उसमें ट्रांसपोर्टेशन है, उसके लिए भी जो है सुविधाएं करने का एक अधिवक्ताओं का बड़ा मुद्दा है। सर, क्या नाम है आपका?
अशोक शर्मा।
सर, क्या मुद्दे रहेंगे इस बार 26 तारीख को, किन मुद्दों के साथ में जो है वो अधिवक्ता वर्ग अपना मत देने जाएगा?
जोधपुर एक न्यायिक राजधानी है, लेकिन एक बेंच हमारी जयपुर चली गई थी, लेकिन समय समय पे ये मांग उठती रही है कि कभी उदयपुर और कभी बीकानेर एक बेंच, तो हम इसका विरोध करते हैं कि हमारी जो भी गवर्नमेंट बने वो जोधपुर को एक न्यायिक राजधानी घोषित करें और कभी भी जोधपुर के बाहर एक बेंच जैसे पहले जयपुर दी हुई थी तो नहीं जाए, ये हमारा खास मुद्दा रहेगा।
उदयपुर में भी एक बेंच का एक मुद्दा लंबे समय से चल रहा है।
लंबे समय से चल रहा है, वहाँ पर भी स्ट्राइक हुई थी, उसके अगेंस्ट में हमने भी यहाँ पर जोधपुर में स्ट्राइक की थी, लेकिन कभी कभार बीकानेर में भी ऐसा इशू उठता है। तो हम तो कभी ये मांग नहीं करते हैं कि राजधानी हमारी जयपुर से जोधपुर है या अपने एजुकेशन डिपार्टमेंट जो अजमेर है वो जोधपुर में एक खोला जाए बीकानेर में। तो हम ये चाहेंगे कि जो न्यायिक राजधानी जोधपुर है वो रहे।
जी बिल्कुल। कुछ और भी अधिवक्ता हैं, उनसे बात करेंगे। सर क्या नाम है आपका?
सुरेश पारिक है एडवोकेट।
जी सर, इस बार जो है Rajasthan की न्यायिक राजधानी जोधपुर में अधिवक्ता किन वर्ग मुद्दों के साथ में जो है वो 26 तारीख को अपना वोट देने जाएगा?
देखिए, वैसा व्यू है कि मैं तो यहाँ वकील जो खुद प्रोफेशनल है, खुद कमा के खाता है, लेकिन वकीलों के वेलफेयर के लिए कोई व्यवस्था नहीं है, ना तो स्टेट के लिए कर रही है ना कोई सेंटर कुछ कर रही है। तो हमारा मेन मुद्दा था कि वकीलों के वेलफेयर के लिए उनको काम करना चाहिए। जब तक वकील खुद सुरक्षित नहीं है तो लोगों को कैसे सुरक्षा देगा। नंबर 2, मूलभूत सुविधाएं हमारा मेन जड़ का कारण है यहाँ पर कि यहाँ लाखों लोग आते हैं, लाखों जाते हैं, लेकिन यहाँ मूलभूत सुविधा पीने का पानी से लेकर टॉयलेट, लेटरिन, बाथरूम, कुछ भी सुविधा यहाँ पर आज तक अधिवक्ता को नहीं। अधिवक्ता को भी जगह ढूंढनी पड़ती है फ्रेश होने के लिए, पानी पीने के लिए दूर दूर पानी लेके आना पड़ता है। तो ये भी मूलभूत सुविधा है जो इसकी बहुत भारी कमी है हमारे यहाँ Rajasthan में, एक पर्टिकुलर जोधपुर हाईकोर्ट में ही नहीं, हर जगह पे। तो ये एक मेन मुद्दा हमारा ये है और एक वेलफेयर।
तो पूर्व मुख्यमंत्री भी जोधपुर से रहे हैं और वर्तमान केंद्रीय मंत्री भी जोधपुर से हैं, तो क्या कभी मुद्दे जो हैं वकीलों के इसका समाधान नहीं हो पाया?
नहीं भाई साहब, ना तो हमारे पास कोई आया आप जैसे, ना या किसी ने हमसे पूछा ही। आप पहली बार ऐसा हुआ है जो NDTV वाले हमारे पास आए हैं और हमसे ही हमारी पीड़ा जानने की कोशिश की जो आज हमने आपको बताई है। नहीं तो कोई आते हैं बोर्ड लेके चले आते हैं, लेकिन आप हमारी बात आगे रखोगे, हो सकता है आगे पहुँचे, हमारे लिए कुछ हो। हमारे सुनने वाला कोई नहीं है। हो सकता है वेलफेयर, आप नॉर्मली बेसिक सुविधाएं जो हमारी हो जाए तो अधिवक्ताओं के लिए इतना बहुत है। और प्रोटेक्शन एक्ट की बात है जो लगातार हमारी मांग पे चल रही है। जिस दिन सरकार के समझ में आएगा कि हम कब भला करें इनका, तो वो जाने उनका काम जाने। वो लंबा प्रोसीडिंग है, जो कैसे क्या होगा वो करेंगे।
कितने अधिवक्ता होंगे Rajasthan के इस लोकसभा क्षेत्र में?
अब यहाँ पर देख लो आप, पूरे Rajasthan सारे ऑल ओवर Rajasthan में मिला करीबन 1 लाख है अधिवक्ता।
नहीं, बात न्यायिक राजधानी की करें जोधपुर की तो कितने अधिवक्ता?
तो यहाँ पर नहीं है 40,000 करीब लगभग ऑन प्रैक्टिस है, और बाकी अप डाउन वाले 10-15 हज़ार नॉर्मल चलते रहते हैं, इधर से उधर से आते हैं जो।
कुछ और भी लोग हैं। Rajasthan हाई कोर्ट की जो मुख्य पीठ भी जोधपुर में है और अधिवक्ताओं के कई ऐसे मुद्दे हैं, चाहे अधिवक्ता सुरक्षा कानून से जुड़ा हुआ हो और यहाँ तक कि कई अधिवक्ताओं ने जो है वो पानी और बिजली की सुविधा के लिए भी जो है वो सवाल खड़े किए। कुछ अधिवक्ता और हैं। सर क्या नाम है आपका?
स्वर्ण सिंह चंपावत।
सर क्या मुद्दे रहेंगे इस बार के लोकसभा चुनाव?
वेलफेयर का ही है सबसे बड़ा मुद्दा, बाकी तो लोगों ने बताया, अधिवक्ता ने बताया,
वेलफेयर का मुद्दा जो है इसका समाधान राज्य सरकार कर पाएगी या केंद्र की?
दोनों, केंद्र सरकार और राज्य सरकार।
कभी मुद्दे उठाए भी हैं आपने?
क्योंकि नहीं, मुद्दे तो नहीं उठाए, आप पता रहे हैं तो पहले बार आप देखेंगे, आप आगे भेजेंगे, हम भी प्रयास करेंगे। हमारे अध्यक्ष भी इस बार अच्छे हैं, रत्नाराम ठोलिया, वो भी कर रहे हैं संघर्ष अधिवक्ता हित के लिए।
कुछ और भी हैं अधिवक्ता। सर, क्या नाम है आपका?
जतन सिंह भाटी नाम है। और सबसे पहले NDTV का धन्यवाद, वो हमारे कोर्ट परिसर में आए उसके लिए। दूसरा है कि राजस्थान नहीं, ऑल हिंदुस्तान में वकील ही गवर्नमेंट को आय कराता है। रेवेन्यू जो आती है गवर्नमेंट की 100% है जो वकील ही देता है, भले रजिस्ट्री हो, कोर्ट स्टाम्प हो, टिकट्स हो, स्टाम्प सारे हो, वो रेवेन्यू का 99% कमाई का साधन है, भारत सरकार हो राज्य सरकार हो, वो कोर्ट परिसर से। और कोर्ट परिसर पर कोई ध्यान नहीं देता, सिर्फ न्यायिक अधिकारियों का ध्यान है, उनका हर महीने तनख्वाह बढ़ती है, हर साल तनख्वाह बढ़ जाएगी, DA बढ़ जाएगा। वकील क्या करता है उसके कोई ध्यान नहीं दे। हिंदुस्तान के सबसे बड़ी एसोसिएशनों में होती है एडवोकेट एसोसिएशन, जो क्रिकेट एसोसिएशन सबसे पैसे वाली सेकंड कहलाती है एडवोकेट एसोसिएशन। इतना वेलफेयर हमारा पैसा पड़ा वो सड़ रहा है, पता नहीं क्यों नहीं भारत सरकार उसको पोस्ट देती है और वो खरबों रुपए सड़ रहे हैं हमारे वेलफेयर के। हर बार हर एक वकालत में टिकट लगता है तो हमारे चुनिंदे हैं वो भी कभी ध्यान देते हैं वकीलों के लिए। जो 25 सीटों पे हमारा वेलफेयर एडवोकेट का इलेक्शन होता है बार काउंसिल, वो 25 सीट है, वो आदम जमाने से चल रही है। हिंदुस्तान आज़ाद हुआ तो ये 25 सीट थी, आज भी वही 25 सीट है। 3 अरब से ज़्यादा पैसा पड़ रहा है, वकीलों के हित के लिए कोई नहीं सोचता। हमारे ऐसे ही नेता ऊपर भी, और राज्य सरकार तो सोचती होती तभी का भी फायदा हो जाता। सिर्फ एक कोरोना में जरूर हमें कोई राज्य सरकार से बेनिफिट मिला तो 2-2 हज़ार रुपये जो कमा नहीं रहे थे उस वक्त बंद थे, तो 2-2 हज़ार वेलफेयर के हमें इशू हुए थे। उसके बाद आज तक किसी ने संभाला नहीं। ये है बहुत बड़ी। और एडवोकेट प्रोटेक्शन है, डॉक्टर हड़ताल में चले जाते हैं, हम हड़ताल में नहीं जा सकते। हमें हड़ताल जानी होगी तो हमें लिखना पड़ेगा वर्क सस्पेंड कर रहे हैं। डॉक्टरों भी वही बोर्ड हमारा ऊपर लागू है, वही डॉक्टरों ऊपर। आज तक ये न्यायिक राजधानी के जज है फट 100 मोटो ले लेते हैं, कभी डॉक्टर के ऊपर लेने की इनकी हिम्मत हुई क्या न्यायिक जजों की? क्यों नहीं लेते? अभी जयपुर में हड़ताल में बैठ गए या एक जगह सस्पेंड किया, रोड हड़ताल में वकील जावे तो हमारे 100 नोटो ले लेते फट देने के। क्यों ये भेदभाव क्यों? न्यायिक प्रणाली का हमारे खुद की होते हुए भेदभाव है, दूसरों को किसको सुना है? ये है मुद्दा।
बिल्कुल। सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अनिल सुराणा है। मुद्दे बेसिकली एक तो प्रोटेक्शन एक्ट वाला है और दूसरा वेलफेयर का है। दो बड़े मुद्दे हैं जो वकीलों का मिलना चाहिए, मतलब सभी भारत के सभी वकीलों को मिलना चाहिए। इसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों साथ मिलके अगर कोई बड़ा प्लान करे तो मेरे हिसाब से समझता हूँ कि कुछ सफलता मिल सकती है। बाकी तो सब अपनी अपनी राजनीति गोटियाँ खेलते हैं और उसका जो है शिकार वकील होते हैं।
बिल्कुल। तो ये थे राजस्थान न्यायिक राजधानी का अधिवक्ता वर्ग, जिनका राजस्थान से बात करें जोधपुर की, तो जहां पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी जोधपुर से आते हैं, तो केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत तो तीसरी बार जो हैं वो लोकसभा चुनाव जोधपुर संसदीय सीट से लड़ रहे हैं। और अब देखने वाली बात है कि जो अधिवक्ताओं के जो बड़े मुद्दे हैं, जिसमें वेलफेयर का एक बड़ा मुद्दा है और जो इनके अलावा जो अधिवक्ता वर्ग से जो हैं वो अधिवक्ता सुरक्षा का भी एक बड़ा मुद्दा है। अब देखने वाली बात है कि अधिवक्ताओं का जो ये रोष है ये मत प्रतिशत में कितना बदलता है।
पर्यटनों के लिए, पर्यटक के लिए बहुत बड़ा स्थल रहा है। तो हम अब आगामी जो सरकार आ रही है, जैसे पिछले 10 सालों में पर्यटन के लिए काम हुआ है जोधपुर में, पर अब जो भी सरकार जैसे आएगी जो है वर्तमान में, तो हमारा ये मानना है कि भाई जोधपुर को एक विश्व मानचित्र पे एक बहुत अच्छा मानचित्र मिलना चाहिए। जो ब्लू सिटी के नाम से जोधपुर फेमस है, उसमें ब्लू सिटी के लिए काम होना चाहिए। जो ऐतिहासिक धरोहरें हैं उनको संजोने का काम होना चाहिए, जिससे पर्यटन को बढ़ावा मिले। पर्यटन जो विदेशी पर्यटक आते हैं, देशी पर्यटक आते हैं, उनको सुरक्षा मिलनी चाहिए, घूमने के स्थान बढ़ने चाहिए। सूर्य नगरी एक विश्व मानचित्र पर नहीं उभर के आनी चाहिए।
बिल्कुल। कुछ और भी लोग हैं होटल। सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम धीरज है और मेरा यही मानना है कि पिछली सरकार में भी एक हेरिटेज टूरिज़्म को डेवलप करने के लिए कुछ प्रस्ताव रखे गए थे, उनको पास भी किया गया था, लेकिन उस पर कुछ स्ट्रॉन्ग डिसीजन नहीं लिए गए हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं तूरजी का झालरा है, इसको बहुत अच्छे से मेंटेन किया गया है, लेकिन रख रखाव के लिए कुछ सरकार स्ट्रांगली स्टेप्स नहीं ले रही है। और जैसे ब्लू सिटी वॉक बहुत ही एक अलग यूनिक एक्सपीरियंस लोगों के लिए ईजाद किया गया था, लेकिन उसमें भी प्रशासन कुछ देख रेख नहीं करता है, गंदगी पड़ी रहती है। आज के टाइम में अगर आप सर्च करेंगे top things to do in Jodhpur, तो blue city walk is number 1 thing to do in Jodhpur. उसको लेके थोड़ा मेरे हिसाब से प्रशासन को करना चाहिए। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे मंडोर गार्डन है, लेकिन प्रशासन की तरफ से बहुत कम काम किए जा रहे हैं। तो आगामी सरकार से उम्मीद है कि कुछ किया जाए, अपेक्षा है।
बिल्कुल। जो पर्यटन से जुड़े, इंडस्ट्री से जुड़े जो लोग हैं, कुछ पर्यटक भी हैं हमारे साथ। सर क्या नाम है आपका, कहाँ से आए हैं?
केतन। हम महाराष्ट्र।
जी, क्या जोधपुर से जो है इस बार चुनाव का माहौल भी है, पर्यटन से सुरक्षा जुड़े क्या मुद्दे हैं रहेंगे इस बार?
सुरक्षा पहले तो यहाँ पर लाइक अभी हमें गूगल पे देखना पड़ रहा है, जैसे उधर भी है जो भी है, और सेफ्टी के लिए भी मतलब अभी आप यहाँ देखोगे तो बहुत अच्छा जगह है, बट यहाँ अगर और थोड़ा मतलब अभी लोग भी इधर उधर जंप कर रहे हैं, थोड़ा क्लीनलीनेस का ये इशू है, तो ऐसा थोड़ा अगर सेफ्टी वो हो जाएगा, या जैसे अगर आप कहीं जाओगे तो सामने बोर्ड होता है जिस पे लिखा है कि ये चीज़ तुम मेंटेन करो, ऐसे करो, तो बेसिकली वो थोड़ा अगर होगा एंड थोड़ा गाइड लोगों को, अगर विजिटर्स को, जैसे अभी बाकी जगह अभी आप देखोगे तो साइन बोर्ड साइनेजेस है एंड तुम्हें बताया जाता है कि ऐसे ऐसे है, एंड बहुत कम मतलब ऐसे टूरिस्ट प्लेसेस पे मेजरली सिक्योरिटी ज़्यादा होता है, तो यहाँ मेरे को थोड़ा कम दिखाई दिया बस। बाकी तो it's beautiful, सब ने यहाँ विज़िट करना चाहिए।
जी, कुछ और भी पर्यटक हैं। सर क्या नाम है आपका, कहाँ से आए हैं?
अनिमेश, बॉम्बे।
लोकसभा का चुनाव भी है, पर्यटन से जुड़े जो लोग हैं उन्होंने भी कहीं मुद्दे रखे, पर्यटक के रूप में क्या आप देखते हैं यहाँ पर समस्याएं?
समस्या जैसे कि केतन ने अभी कही कि साइनेजेस नहीं है या लोगों को गाइड करने के लिए बहुत मिसगाइडिंग होता है। पहली बात, हमने जब रैंडम लोगों से बातें की, रास्ते पूछे, तो वो हमें काफ़ी तकलीफ़ हुई। लेकिन because हमारे दोस्त यहाँ पर काफ़ी सारे दोस्त हैं, उन लोगों ने सही तरीके से हमें गाइड किया। एंड अगर हम जैसे हम कल के दिन एक बी रोड मार्केट में गए तो वो इतनी भरी हुई नहीं थी जितनी एक संडे को होनी चाहिए। पता नहीं लोग यहाँ पर सिक्योरिटी रीजंस के वजह से है या क्या है, मैं कमेंट तो अभी नहीं कर सकता because एक ही दिन हुआ है हमें आकर। लेकिन सिटी वाइज अगर देखेंगे तो मुझे कोई अभी तक तकलीफ़ ऐसे नहीं हुई। जो एक साइनेजेस वाला, गाइडिंग वाला एक दिक्कत हमें आई आजकल के दिन में, एक दिन में, वही एक अभी कमेंट कर सकता है। बाकी तो सिटी is beautiful और बाकी सारे जो मॉन्यूमेंट्स है वो काफ़ी अच्छे हैं देखने के लिए, दूर से भी नज़दीक जब आए। आज जैसे हम यहाँ खड़े हैं तो जैसे दिखाया जा रहा है वेबसाइट पर या गूगल पर, वैसे ही हमें यहाँ पे वो सिमिलर चीज़ दिखाई दे रही है।
बिल्कुल। कुछ युवा भी हैं हमारे साथ में। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम नेहा यादव है।
जी, इस बार वोट देंगी लोकसभा का चुनाव में?
जी।
जी, क्या मुद्दे रहेंगे युवाओं के इस बार?
एक्चुअली यही कि सिटी का डेवलपमेंट, कास्टिज़म कम होना चाहिए, गर्ल्स के लिए सेफ्टी होनी चाहिए, क्योंकि एक्चुअली जोधपुर की ऑडियंस थोड़ी सी हो गई है ज़्यादातर, और यही कि अच्छा डेवलपमेंट हो और अपॉर्चुनिटीज़ मिले एम्प्लॉयमेंट के लिए, यही सब बस।
बिल्कुल।
Thank you.
Sir, आप भी युवा हैं, क्या नाम है आपका?
इंतखाब।
जी, क्या मुद्दे हैं 26 तारीख को, किन मुद्दों के साथ में वोट देंगे युवा?
यहाँ पे सबसे मेन मुद्दा है शिक्षा और रोज़गार। और शिक्षा पे डेवलपमेंट होना चाहिए, जो गवर्नमेंट स्कूल में फैसिलिटीज़ देनी चाहिए इंग्लिश मीडियम की, और सब अच्छी फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए ताकि पेरेंट्स अपने बच्चों को गवर्नमेंट स्कूल में भेज सकें। अच्छी व्यवस्था होनी चाहिए पढ़ाई की, टीचर्स की, मैनेजमेंट, टाइम टेबल। और दूसरा मुद्दा है कि ट्रैफिक सिस्टम यहाँ का जो बहुत ही अच्छा नहीं है। Police management, traffic system management जिसमें अच्छे से मैनेजमेंट नहीं है। कोई भी किधर भी जाता है, रॉन्ग साइड कुछ भी चलता है यहाँ पे। तो।
तो ये थे लोकसभा चुनाव को लेकर जो होटल इंडस्ट्री से जुड़े, क्यों जोधपुर एक पर्यटन दृष्टि से विश्व मानचित्र में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है, तो होटल इंडस्ट्री से जुड़े लोगों के साथ ही जो पर्यटक आए हैं उन्होंने भी अपनी जो है वो समस्या बताई और कुछ युवाओं ने भी जो है वो शिक्षा से जुड़े मुद्दों को लेकर भी खुलकर अपनी बात रखी। अब देखने वाली बात है कि 26 अप्रैल को मतदान के दिन इनके मुद्दों पर कितनी मोहर लग पाती है। जोधपुर से NDTV के लिए मुकुल परिहार।